हाँ जी, नमस्कार सभी को। मैं Ajay Solanki स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiksha Sagar में। और आज हम यहां देखने वाले हैं सिविक्स का सिक्स्थ चैप्टर, और ये आप लोगों के लिए KVS और CTET दोनों की कंप्लीट ये मानो वीडियोस की एक सीरीज़ है जो आपको एक पूरा कोर्स देती है एसएसटी का। एसएसटी में आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स और पॉलिटिकल मिक्स, ये सारी आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी और ये पूरा आपको कोर्स भी मिल जाएगा। तो कोशिश करता हूँ अपनी तरफ से बढ़िया से बढ़िया आपको कंटेंट देने की। शुरू करते हैं आज का अपना चैप्टर। और अगर आप लोगों को क्लास की नोटिफिकेशन नहीं मिली है तो आप जल्दी से जल्दी क्या कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए Telegram group को। Telegram group किस नाम से है? Telegram group है हमारा D triple S B tube नाम से। डी तीन बार एस और बी, बी फॉर बैट, उसके बाद ट्यूब, टी यू बी ई, इस नाम से सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। <clears throat> तो यहाँ हम क्या देखने वाले हैं भाई, यहाँ हम देखने वाले हैं कुछ सरकारी विभागों का काम, जिसमें से सबसे पहला कौन सा आता है, पुलिस का काम। पुलिस का क्या काम होता है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। हर पुलिस थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है जो उसके नियंत्रण में होता है। मतलब ये कि किसी भी पुलिस थाने का एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र में जितनी भी चोरी हुई है <clears throat> या कोई भी ऐसी गतिविधि जो नकारात्मक है जिसकी एफआईआर कराई जा सकती है, तो एफआईआर की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए कि एफआईआर की फुल फॉर्म क्या होती है। तो मान लीजिए दुर्घटना हो गई, कोई मारपिटाई हो गई, कोई झगड़ा हो गया, उन सभी चीज़ों की एफआईआर पुलिस स्टेशन में करवाई जा सकती है। लेकिन सभी पुलिस स्टेशन का एक क्षेत्र होता है, एक एरिया होता है, सिर्फ उसी एरिया की वो एफआईआर करेंगे। लेकिन एक नई भी चीज़ होती है, इसको बोलते हैं ज़ीरो एफआईआर। <clears throat> क्या बोलते हैं? Zero FIR। ये क्या चीज़ होती है? ज़ीरो एफआईआर होती है कि आप किसी भी थाने में किसी भी क्षेत्र की एफआईआर करा सकते हो, बाद में देख लिया जाएगा कि उस एफआईआर को कौन से थाने में ट्रांसफ़र कराना है। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट देखते हैं। ये जो आपका चैप्टर है ये एक छोटी सी कहानी से शुरू हुआ था, वो कहानी आपके काम की थी नहीं, इस वजह से थोड़ा सा मैं आगे बढ़ चला हूँ। अब यहाँ हम क्या देखने वाले हैं, राजस्व विभाग का काम, कि राजस्व विभाग का काम क्या होता है। तो उससे जुड़ी हुई कुछ आपको छोटी-छोटी बातें बताकर फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सबसे पहली आ, जो बात है वो क्या है, <clears throat> ज़मीन को नापना और उसका रिकॉर्ड रखना पटवारी का मेन काम होता है, ठीक है। अलग अलग राज्यों में पटवारी को अलग अलग नाम से जाना जाता है। कहीं उसको पटवारी बोल देंगे, कहीं लेखपाल, कहीं कर्मचारी, कहीं ग्रामीण अधिकारी, तो कहीं कानूनगो। कुछ भी इस टाइप में से कोई भी एक नाम हो सकता है। ये सभी नाम वाले जो व्यक्ति होंगे इन सभी का काम सेम होगा, जो पटवारी का काम होता है वही वो काम करेंगे। तो यहाँ आपको बताया गया है कि सबसे मेन काम इसका क्या होता है। सबसे मेन काम होता है कि जो भी आपकी ज़मीन की मान लीजिए कि उसका मापन हो गया या उसका रिकॉर्ड रखना हो गया, क्या किसके नाम पे है, तो ये सब चीज़ें उसके काम होते हैं। <clears throat> यहाँ एक इम्पोर्टेंट सा पॉइंट आप लोगों के सामने आएगा। अब आमतौर पर जो पटवारी होते हैं उनके पास खेत नापने के अलग अलग तरीके होते हैं। कई जगह पर एक लंबी लोहे की जंजीर का इस्तेमाल किया जाता है। इस जंजीर को जरीब कहते हैं, ठीक है। तो जरीब याद रखना, जरीब क्या होती है, ये एक लंबी लोहे की जंजीर होती है जो पटवारी के द्वारा इस्तेमाल की जाती है खेत को मापने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्या पॉइंट है। जो पटवारी है वो किसानों से भूमि कर भी इकट्ठा करता है। अभी तक मैंने क्या बताया था कि उसके पास ज़मीन का लेखा जोखा होता है, उसके साथ साथ पटवारी और क्या काम करता है। जैसे मान लीजिए कि किसी किसान के पास कोई भूमि है, उससे अगर टैक्स लेना है तो वो क्या कौन इकट्ठा करेगा, वो पटवारी ही इकट्ठा करेगा। और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फसल के बारे में जानकारी देना भी उसी का काम है। उन सभी चीज़ों को वो रिकॉर्ड पे रखता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई और आगे चलें। नेक्स्ट यहाँ आपको दिखाई देगा एक नक्शा टाइप की चीज़। इस इस नक्शे पे क्या लिखा हुआ है भाई, इस नक्शे पे लिखा हुआ है खसरा। तो ये खसरा क्या होता है? खसरा का अर्थ हुआ कि एक ऐसी मिली जुली ज़मीन जो अलग अलग लोगों के नाम पर है और जिसका जैसे होता है ना कि मकान नंबर अलॉट कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि चार भाई हैं तो उनके नाम पे हो गई ज़मीन, या जैसे मान लीजिए कि ये ज़मीन जो है, ये वाली जो ज़मीन है, ये ज़मीन के मालिक का नाम, उसके पिता या पति का नाम, ये सारी चीज़ें होंगी। तो ये क्या है, ये एक कॉलम है, ठीक है। ये पूरा कॉलम है जिसमें नाम वगैरह लिखे जाते हैं। अब ज़मीन पहली कौन सी है, पहली ज़मीन है ये। ये किसके नाम की है भाई, मोहन वल्द राजाराम गांव अमरापुरा, ये ज़मीन का मालिक है। मतलब कि मोहन, जिसके पिताजी का नाम क्या था, आ, इनके पिताजी का नाम था राजा राम। अब ये देखा जाता है कि ये बटाई पर दी है कि नहीं दी है। बटाई का अर्थ क्या होता है, ज़मीन का मालिक ये है, लेकिन किसी और व्यक्ति को इसने ये बोल दिया कि भाई ज़मीन मेरी है, तू एक काम कर, मेहनत तू कर ले, किसानी तू कर ले, खेती आ, कर ले, और बदले में क्या होगा कि आधी जो फसल होगी वो तू रख लियो, आधी फसल मुझे दे दियो, या कुछ भी ऐसा उनके बीच में एक करार हो जाता है, एक एग्रीमेंट हो जाता है। उसके बाद कि उस ज़मीन पे फसल कौन सी उगाई गई है, कितने क्षेत्र में उगाई गई है, <clears throat> मेन फसल के अलावा क्या कोई और फसलें भी उगाई गई हैं। तो इस प्रकार की जो है जो इन्फॉर्मेशन होती है वो पटवारी रखता है उस ज़मीन के बारे में। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ क्या लिखा गया है भाई, नेक्स्ट यहाँ बोला गया है कि किसानों को अक्सर अपने खेत के नक्शे और रिकॉर्ड की ज़रूरत पड़ती है, जो उनको कुछ शुल्क मतलब कुछ पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन उसके बाद मिल जाता है उन्हें नक्शा और रिकॉर्ड या उसका पूरा माप सब कुछ मिल जाता है। अब ये शुल्क जो है इसको घूस मत मानना कि रिश्वत देनी पड़ेगी तब मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। इसका अर्थ क्या हुआ भाई, इसका अर्थ ये हुआ कि उसे कुछ फीस देनी पड़ती है, उसके बाद उसे उसकी कॉपी मिल जाती है, नकल पाने का अधिकार है उसे, मतलब उसे कॉपी लेने का अधिकार है, लेकिन उस कॉपी के लिए उसे फीस देनी पड़ती है। <clears throat> अब वो कौन से काम है जब किसान को ज़रूरत पड़ती है भाई ज़मीन की अपने रिकॉर्ड देखने की। जैसे मान लीजिए किसान कोई ज़मीन खरीदना चाहता है या फिर बेचना चाहता है, ठीक है, आ, या फिर अपनी फसल किसी दूसरे को बेचना चाहता है, या फिर अपनी ज़मीन पर कुआं खोदना चाहता है, उसके लिए उसे कर्ज चाहिए, या फिर आ, वो खाद खरीदना चाहता है कि मेरा कितना बड़ा खेत है और उसमें कितनी खाद खाद लगेगी, या फिर अपनी बेटी या बेटे के नाम पर उसे अपनी ज़मीन करानी है। तो इन सभी कामों के लिए किसान को अपने आ, खेत की या अपनी ज़मीन की आ, माप और उसका जो नक्शा है वो चाहिए होता है। अब आगे बढ़ जाते हैं भाई, नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट क्या है आप लोगों के सामने। किसान क्या करते हैं भाई, कई बार फसल बदल देते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये तो रूल है कि हर साल एक सेम फसल नहीं बोई जाएगी वरना ज़मीन बंजर हो जाएगी। तो इस बार कुछ और उगाया है, कई बार अगली बार कुछ और उगाया जाएगा। हर एक फसल के अलग-अलग दाम होते हैं, अलग-अलग दाम होगा तो टैक्स भी वेरी कर सकता है, ठीक है, या फिर मार्केट में जाएगा तो आ, उस किसान की जो इनकम है वो वेरी कर सकती है। तो सभी चीज़ों को देखते हुए पटवारी को उसका रिकॉर्ड रखना पड़ता है। तो जब भी वो फसल बदलेगा या मान लीजिए कि कुआं खोदा गया है तो क्या देखना पड़ता है कि इस पूरे क्षेत्र में कुल मिलाकर कितने कुएं हैं, तो उन सभी चीज़ों का जो रिकॉर्ड है वो पटवारी को रखना पड़ता है और वो इसी प्रकार से रखता है। आगे बढ़ते हैं भाई।
नेक्स्ट ज़रा देखें, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है कि भारत में सभी जो राज्य हैं उनको जिलों में बांट दिया गया है और जो जिले हैं उन्हें और आगे आ, खंडों में बांट दिया गया है। खंड का मतलब क्या हुआ, सेक्टर में बांट दिया गया है। तो ये जो सेक्टर होते हैं ये अलग-अलग नामों से जाने जाते हैं। जिले के उपखंडों को कई नामों से जान जाना जाता है, जैसे कि कई लोग इसे तहसील भी बोल देते हैं और कई लोग इसे तालुका भी बोल देते हैं। उनकी इच्छा है कि उनके क्षेत्र में क्या बोला जाता है। तो याद रखना, तहसील तालुका क्या है, सेम चीज़ है। सबसे ऊपर कौन होता है भाई? सबसे ऊपर होता है जिला अधिकारी, उसके नीचे फिर एक होता है तहसीलदार और फिर उसके नीचे होता है पटवारी। ठीक है, तो तहसीलदार के नीचे आ, नहीं, जिलाधिकारी के नीचे तहसीलदार और उसके नीचे पटवारी। अब जो पटवारी काम करता है उसका निरीक्षण कौन करता है? तहसीलदार करेगा, और तहसीलदार जो काम करता है उसकी रिपोर्ट किसको जाती है? जिला अधिकारी को जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। इसके अलावा और यहाँ मेंशन किया गया है कि विद्यार्थियों को कई बार क्या ज़रूरत पड़ती है, विद्यार्थियों को कई बार ज़रूरत पड़ती है जाति प्रमाण पत्र की। ठीक है, हालांकि ऐसा होना तो नहीं चाहिए कि किसी को जाति के आधार पर नौकरी या कोई रिलैक्सेशन या कुछ भी मिले, तो जाति के आधार पर कभी भी कुछ भी नहीं होना चाहिए, वरना आप ये नहीं कह सकते कि कानून की नज़रों में सब बराबर है। सब बराबर का अर्थ ये होता है कि सभी बराबर रहें, चाहे वो किसी भी जाति से हैं, किसी भी धर्म से हैं, किसी भी रंग से हैं, किसी भी भाषा से हैं, किसी भी राज्य से हैं। लेकिन यहाँ, यहाँ हर चीज़ से फ़र्क पड़ता है। यहाँ राज्य से भी फ़र्क पड़ता है, यहाँ जाति से भी फ़र्क पड़ता है, यहाँ धर्म से भी फ़र्क पड़ता है, और उसके बाद भी यही कहा जाता है कि सब बराबर है। तो मैं थोड़ा सा भावनाओं में बह गया था, वापस से आते अपनी बात पर। कानून की नज़रों में सब बराबर है, ये हम मानते हैं और आगे भी मानते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट यहाँ बताया गया है कि एक नया कानून आया। क्या कानून आया भाई? ये 2005 में कानून आया था, हिंदू अधिनियम धारा। ये फिर हंसोगे आप लोग, अभी बोला गया था कि किसी धर्म के नाम पर नहीं बांटना है और यहाँ तो कानूनी धर्म के नाम पे बन रहे हैं। मतलब हिंदू अधिनियम धारा में सिर्फ और सिर्फ हिंदू जो लोग होते हैं उन पर ये कानून लागू होता है, बाकी धर्मों पर नहीं होता। हद हो गई, पर कोई बात नहीं, अपना काम है पढ़ना, हम पढ़ते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। तो आगे क्या बताया गया है भाई? आगे बताया गया है कि पिता की मृत्यु के बाद ज़मीन बेटों में बांट दी जाती थी पहले, लेकिन हाल फिलहाल में ये कानून बदला गया और नए कानून के मुताबिक हिंदू परिवार में बेटों और बेटियों और उनकी माँ को ज़मीन बराबर हिस्सों में मिलने लगी है।
ये कानून सभी राज्यों में और सभी केंद्र शासित प्रदेशों में लागू होता है। मुझे इस कानून से कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दिक्कत सिर्फ इतनी है कि इसमें हिंदू नाम जोड़ा गया, जो बहुत बहुत ज़्यादा गलत लगा मुझे, पर्सनली गलत लगा। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तहसीलदार के दफ्तर में भाई क्या काम होते हैं? ज़मीन से जुड़े हुए सारे विवाद जो है वो सुने जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, मुझे नहीं लगता कि इस चैप्टर में कुछ भी है, नहीं कुछ भी नहीं है इस पूरे चैप्टर में। यही कुछ मेन चीज़ें थी आप लोगों के लिए कि राजस्व विभाग का क्या काम होता है, जो 2005 का आ, जो हिंदू एक्ट है वो क्या है, ये सारी चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट थी। उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ समझ में आया होगा और आगे भी ऐसे ही आप क्या करते रहेंगे, वीडियोस को देखते रहेंगे, लाइक करते रहेंगे। और एक और बात मैं बता दूं, इसकी अगर pdf आपको चाहिए, अगर इसके नोट्स आपको चाहिए तो Shiksha Sagar ऐप को डाउनलोड करना है और उसमें एक बहुत ही छोटा सा Subscription होता है 151 रुपीज़ का, उसे बस सब्सक्राइब कर लेना है। ठीक है, तो इतना छोटा सा काम आपको करना है और उसके बाद सभी नोट्स, सभी pdf और सभी मॉक टेस्ट आपके सामने होंगे। टेक केयर, गुड बाय, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में 2 घंटे के बाद।